हमारे पास व्यवस्था नहीं थी क्योंकि हम सब नौजवान स्टूडेंट थे, कॉलेज विद्यार्थी थे, हमारे पास इतना टाइम था लेकिन पैसा नहीं था। तो उस पैसे की जरूरत को किसी इंसान ने पूरा किया तो सुरेंद्र कौशिक जी थे, जिन्होंने पूरे जो शमशान घाट की दीवार के साथ एक लाइन बिछाई हुई है, लगभग 400 फीट पाइप उस टाइम उनके साथ साथ जितनी हमने नलकी और चाहिए थी पानी डालने के लिए, वो सब की व्यवस्था जिसने की वो सुरेंद्र कौशिक जी थे। उसके बाद भी जब भी हमें कभी भी जरूरत पड़ी, वो चाहे मोदाश्रम रहा हो या रेलवे स्टेशन पे हम खाना बांटने के लिए जाते थे, पानी पिलाने के लिए जाते थे माननीय गोविंद जी के साथ, तब भी हमें जब भी इनसे कोई सहयोग चाहिए था इन्होंने हमें सहयोग किया। कभी राजनीतिक बात नहीं की कि हमें, आज भी मैं आपको बताऊंगा कि ये कोई राजनीतिक बात करने के लिए हमने कोई वो नहीं है। हमारा एक तो विषय था, हम जो अभी मोदाश्रम में जो पार्क डेवलप कर रहे हैं, जब इनको सूचना मिली कि ऐसे ऐसे ही हमारे पुराने युवा साथी पार्क डेवलप कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा, अनुरोध किया कि भाई बिल्कुल मेरा भी सहयोग वहां पे हो। और ये हमारे 15 अगस्त को जो हमने ध्वजारोहण किया, सुरेंद्र जी हमारे मुख्य अतिथि थे उसके अंदर। तो उस दिन ही डिसाइड हुआ कि एक बार सब नौजवान साथियों के साथ, क्योंकि ज्यादातर यहाँ पे नौजवान साथी बैठे हैं, ये कहा जाता है कि राष्ट्र की धरोहर है वो युवा साथी होते हैं। तो जितने भी हमारे साथीगण बैठे हैं वो सारे अंडर फोर्टी है, बस कुछ आठ दस लोग हो सकते हैं कि वो फोर्टी प्लस हो सकते हैं। तो युवा जहां जाए वहीं पे मेरा मानना है कि चेंज हो जाता है। जहां तक सरकारों की बात करता हूं, चाहे वो कांग्रेस की सरकार रही हो, बीजेपी की सरकार रही हो, सरकारें किसी की भी रही हो, किसी भी व्यक्ति ने अपनी पॉकेट से पैसा तो नहीं खर्च किया। और जो अभी दीवान जी कह रहे थे, जो रोड की हालत है, जो हमारे शहर की जो दुर्दशा है, उसका क्रेडिट भी हमें ही जाता है। मैं इनको नहीं कहूंगा कि जो नेताओं ने किया, क्योंकि हम जागरूक नहीं रहे। अभी दीवान जी कह रहे थे कि जो वोट की जो बात करते हैं उसके ऊपर जो सबसे बड़ी चोट की जा सकती है, जब आपका वोट का अधिकार होता है आप चुनाव के टाइम पे कर सकते हैं। लेकिन हम क्योंकि अवेयर नहीं है, जागरूक नहीं है, हम कहेंगे तो सर बहुत सारी समस्याएं हैं, लेकिन फिर हम थोड़े दिन बाद जब चुनाव आएंगे तो भूल जाएंगे समस्या क्या थी। फिर हम व्यक्ति विशेष के लिए जाएंगे कि ये आदमी है भाई, इसकी सरकार, ये इसको वोट कर देते हैं। फिर हम जात के ऊपर वोट करेंगे, समाज के ऊपर वोट करेंगे, कभी नहीं सोचते इस ऊपर, इससे ऊपर। तो मेरा मानना है कि हम उसके लिए जाए जो आपके समाज के लिए कार्य करे, आपके लिए साथ खड़ा हो। जब सुरेंद्र कौशिक जी जिला प्रमुख बने, आप देखिए सरकार किसकी थी, कांग्रेस की। जो दीवान जी ने कहा ये तो किस्मत की बात है, जो व्यक्ति आपके समाज के लिए, आपके शहर के लिए, आपके जिले के लिए काम कर सकता है, इन्होंने करके दिखाया। आप देख लीजिए कितनी कोशिश हुई इनको हटाने के लिए, लेकिन भगवान का आशीर्वाद था और इनको प्रेरणा थी काम करने की, इनकी इच्छा शक्ति थी। तो मेरा मानना है कि अगर ऐसे साथी हमारे साथ हमारे समाज में है और जो राजनीति के अंदर भी अच्छा कार्य कर सकते हैं, तो हमें उनको मौका देना चाहिए। सभी की इच्छा है, मैं ये नहीं कहता कि जो जितने लोग यहाँ बैठे हैं सारे सपोर्टर इनके ही हो, ये भी जरूरी नहीं है। हो सकता है बीजेपी के सपोर्टर, कांग्रेस के और किसी पार्टी के भी हो सकते हैं, लेकिन जो अंतरात्मा जो आपकी कहे वो आप कार्य करें।
बाकी आप सब लोग समझदार हैं, कोई विषय बहुत बड़ा हो सकता है, बोलने के लिए मेरे पास बहुत सारी बातें हो सकती है जो सामाजिक क्षेत्र में भी, क्योंकि हम समाज का कार्य करते आए हैं। आज से नहीं, लगभग 2000 के बाद से लगा लीजिए, लगभग पिछले 24 से 25 साल तो मेरे को हो गए जो समाज के लिए कार्य कर रहे हैं। हम देख रहे हैं कि समाज में कौन कार्य कर रहा है। बाकी सब लोग आते हैं जब चुनाव के टाइम आएगा, जब वो आपके घरों में भी आएंगे, मोहल्ले में भी आएंगे, सभाएं भी करेंगे, आपके अंदर बीच में रहकर कितने लोग कार्य करते हैं आप देख लीजिए एक बार। तो सभी युवा साथियों से मैं तो इतना ही कहूंगा, इतना ही आग्रह करूंगा, इस बार जब हम 2024 के अंदर वोट करेंगे तो वोट हमारी सोच के साथ करेंगे, वोट उस व्यक्ति को करेंगे जो आपके साथ खड़ा हो, आपके समाज के साथ खड़ा हो, जो आपके समाज में और आपकी सब जो प्रॉब्लम, जो समस्याएं हैं उनके साथ खड़ा हो, उनको हम वोट करें। धन्यवाद।
आदरणीय कौशिक साहब, सभी बुजुर्ग और मेरे साथियों, नमस्कार। मैं राकेश तंवर। देखिए, मैं आप लोगों से माफ़ी चाहूँगा इस तरह की गैदरिंग में और ख़ास तौर पे जो राजनीतिक है और इस तरह की जो गैदरिंग है, ये मेरा पहला, मैं पहली बार ही बैठ रहा हूँ, मतलब इस तरह से बैठा हूँ, सो मेरा ऐसा कोई ख़ास एक्सपीरियंस है नहीं। लेकिन फिर भी अगर आप, क्योंकि जैसे जिस प्रकार से जितेंद्र जी ने आपको बताया कि किस तरह से कौशिक जी ने हमारे शहर के लिए और हमारे समाज के लिए जो इन्होंने योगदान किया और भरसक प्रयास किए, उसके साथ साथ उन्होंने सारी बातें बताई हैं। लेकिन मैं आपको सही बताता हूँ, देखिए मेरा ऐसा कोई इसकी तरफ ध्यान नहीं था कभी भी, लेकिन फिर भी अगर मैं अपनी व्यक्तिगत राय बताऊं तो जब कभी मैं कौशिक जी से मिला हूं, ऐसा नहीं है कि मैं पहली बार इनके यहाँ पे आया हूँ, एक दो बार बार पहले भी मैं व्यक्तिगत तौर पे यहाँ पे मेरा आना हुआ है। लेकिन जब कभी मैं इनके पास बैठा हूँ, इनसे मुझे भरपूर प्यार और पूरा सहयोग मिला है और इनकी बातों में मुझे सत्यता प्रतीत हुई। तो जिस प्रकार से आज हम सभी यहाँ पे एकत्रित हैं और हमारा ये मुद्दा है कि महेंद्रगढ़ के प्रति हम सबकी जिम्मेवारी बनती है, तो उस जिम्मेवारी को पूरा करने के लिए हम सबको जागरूक होना पड़ेगा। इस बात में कोई दो मतलब गलत नहीं है, इस चीज़ को हमें पूरी तरह से समझना पड़ेगा। और जागरूक होने का मतलब ये नहीं है कि हम सिर्फ कमियों को गिनाएं कि उसने ऐसा कर दिया, उस इंसान ने, इस जो नेता है उसने किया नहीं किया, मतलब हम हम अपनी तरफ से कितना योगदान दे सकते हैं और किस व्यक्ति को हम अपना प्रतिनिधि बनाएं जो सच में हमारी जो प्रॉब्लम्स है, जो हमारी समस्याएं हैं, उन पर काम करे। जहाँ तक मैं समझता हूँ, जो मेरी व्यक्तिगत राय है, कौशिक सर उस चीज़ के लिए, सुरेंद्र कौशिक जी माननीय उस चीज़ के लिए पूरी तरह से समर्थ हैं, तो हम सबको उनका सहयोग करना चाहिए। इसी के साथ मैं आप सभी का समर्थन के लिए मांगना चाहूँगा। धन्यवाद। Thank.